नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका। मैं Astrologer Sudhir Kumar एक बार फिर हाजिर हूं आपके सामने आने वाले सात दिनों का saptahikRashifal लेकर। जी हाँ साथियों, हम बात करने वाले हैं आने वाले सात दिन यानी कि पाँच अप्रैल से लेकर ग्यारह अप्रैल तक का समय हमारे लिए कैसा रहने वाला है, और साथ ही हम जानेंगे वे प्रभावशाली उपाय जो हमारे काम को और आसान बनाएंगे। साथियों, जो हमारे नए दर्शक हैं उनके लिए मैं यह बताना चाहूँगा कि यह जो Rashifal होता है यह आपकी चंद्र राशि पर आधारित होता है, आने वाले सात दिनों के गोचर पर आधारित होता है, ग्रहों की स्थिति पर आधारित होता है। इससे हमें यह जानकारी मिल पाती है कि इन सात दिनों में हमारे साथ क्या-क्या मुख्य घटनाएं हो सकती है, हमें किन बातों पर ज़्यादा ध्यान लगाना है, किन बातों को फोकस करना है और किन बातों को अवॉइड करना है। आगे बढ़ने से पहले देख लेते हैं कि इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या रहने वाली है। साथियों, चंद्रमा रहेंगे मकर राशि पर, कुंभ राशि पर और मीन राशि पर। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आने वाले सात दिनों का saptahikRashifal. मेष राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी दसवें स्थान पर, ग्यारहवें स्थान पर और बारहवें स्थान पर। साथियों, सरकारी काम किसी भी प्रकार का उलझा हुआ है तो उसे सुलझाने की कोशिश करें। आपको सरकार का, सरकारी अधिकारियों का एक बेहतर सपोर्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। कोई एक बहुत बड़ी विश, कोई बहुत बड़ी मनोकामना जो आपका काफ़ी समय से पेंडिंग था, वह आपको कहीं ना कहीं पूर्ण होती हुई दिखाई देगी। जिस काम में आप लंबे समय से लगे हुए थे वे काम आपको पूर्ण होते हुए इन सात दिनों में दिखाई देंगे। साथियों, यात्रा के लिए आने वाले सात दिन आपके लिए ज़्यादा अनुकूल नहीं है, तो बेवजह का यात्रा बिल्कुल ना करें, बेवजह का घूमना फिरना आप बिल्कुल ना करें, अन्यथा यह आपके लिए स्वास्थ्य में कमजोरी लेकर आएगा। स्वास्थ्य में एक गिरावट आपको लंबी यात्रा के कारण हो सकती है। साथियों, इन सात दिनों में यदि आप कोई निवेश करना चाहते हैं तो आपको आगे बढ़ना चाहिए। इन सात दिनों में किया गया निवेश लॉन्ग टर्म के लिए आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होगा। आपको एक समस्या नींद की भी आ सकती है, नींद प्रॉपर ना आना, नींद रुक रुक कर आना, नींद में कटौती होना, इस प्रकार की समस्याएं आप फेस कर सकते हो। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में अपने दिन की शुरुआत कुछ न कुछ मीठा खाकर करें। सुबह उठते से ही सबसे पहले कुछ मीठा खाएं। ऐसा करने से आपके राशि स्वामी मंगल की स्थिति स्ट्रांग होती है और आपके सोचे समझे कार्य आपको पूर्ण होते हुए दिखाई देते हैं। वृषभ राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी नौवें स्थान पर, दसवें स्थान पर और ग्यारहवें स्थान पर। साथियों, इन सात दिनों में एक लंबी यात्रा के योग आपके बनते हुए दिखाई देंगे।
वे लोग जो आपसे दूर जा चुके थे, वे लोग जो आपसे कट चुके थे, वे कहीं ना कहीं आपके जीवन में वापस लौट कर आएंगे। उन लोगों के द्वारा आपको एक बड़ा आर्थिक सुधार अपने व्यवसायिक जीवन में देखने को मिलेगा। साथियों, वे लोग जो आपसे उम्र में बड़े हैं, वे लोग जो आपके बड़े भाई हैं, बड़े मित्र हैं, वे कहीं ना कहीं आपको एक आर्थिक सहायता इन सात दिनों में दे सकते हैं। साथियों, व्यवसाय को लेकर थोड़ा सा रिस्क लेने का समय है। व्यवसाय को लेकर थोड़ा सा एग्रेसिव रहें। अपने कामकाज का विस्तार यदि आप करना चाहते हैं तो आपको कोशिश करना चाहिए, आपको प्रयास करना चाहिए। एक बड़ी सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। साथियों, सरकारी कामकाज यदि कोई रुके हुए हैं तो उन्हें रुके रहने दें, अन्यथा आपको कोई बैड न्यूज इन सात दिनों में सुनने को मिल सकती है। यदि आप कोई हेवी लोन लेना चाहते थे जिस कारण आपकी कोशिशें काफ़ी तेज़ थी, तो उसे थोड़ा सा पेंडिंग कर दें, अन्यथा आपको ना में जवाब आ सकता है। इन सात दिनों में आपका एक छोटा मोटा खर्चा किसी आध्यात्मिक कारण में, किसी आध्यात्मिक गतिविधि में हो सकता है। आध्यात्मिक कारण से आपकी एक छोटी मोटी यात्रा हो सकती है। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में रेगुलर आप हनुमान चालीसा का पाठ जरूर करें। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। मिथुन राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी अष्टम स्थान पर, नवम स्थान पर और दसम स्थान पर। आकस्मिक रूप से कुछ बड़े फायदे होने वाले हैं। जो पैसा आपका बाजार में रुका हुआ है वह पैसा आपको वापस आते हुए दिखाई देगा। साथियों, वे लोग जो आपको परेशान करते हैं, आपके लिए गुप्त क्रियाएं करते हैं, आपको मानसिक रूप से टेंशन देते हैं, वे लोग आपकी लाइफ से दूर जाएंगे। उन लोगों से आपको एक बड़ी राहत मिलेगी। उन लोगों के द्वारा जो आपको तकलीफ़ें महसूस हो रही है, वे तकलीफ़ें आपको दूर होती हुई नजर आएगी। साथियों, इन सात दिनों में आपको आपके ससुराल पक्ष का एक बड़ा सपोर्ट मिलने वाला है। ससुराल पक्ष से आपके आर्थिक रिश्ते जो है वे पटरी पर आएंगे, उनसे आपको एक आर्थिक सहायता मिल पाएगी। आपका मान सम्मान आपको ससुराल पक्ष में बढ़ता हुआ दिखाई देगा। साथियों, आप यदि सामाजिक जीवन में हैं तो आपको एक बड़ा एडवांटेज, आपको एक बड़ा फायदा यहाँ पर मिल सकता है। आपके मान सम्मान में आपको बढ़ोतरी होती हुई दिखाई देगी। आपके बात के अंदर काफ़ी प्रभाव रहेगा और यह कहीं ना कहीं आपके लिए मान सम्मान में बढ़ोतरी का कारण बनेगा। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में आपको रेगुलर गणपति अथर्वशीर्ष का पाठ जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। कर्क राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी सप्तम स्थान पर, अष्टम स्थान पर और नवम स्थान पर। उच्च शिक्षा को लेकर यह समय आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव है। नया ज्ञान हासिल करने का मौका मिलेगा। उच्च शिक्षा को लेकर जो भी दिक्कतें हैं, जो भी परेशानियां हैं, वे आपको दूर होती हुई दिखाई देगी।
साथियों, वैवाहिक जीवन में यदि कोई परेशानियां हैं तो उन्हें दूर करने की कोशिश करें। आपको आपके जीवन साथी का, आपको आपके लव पार्टनर का एक बेहतरीन सपोर्ट यहाँ पर मिलता हुआ दिखाई देगा। यदि आप विवाह करने के इच्छुक हैं तो विवाह के लिए जो ज़रूरी कदम होते हैं उनको आपको उठाना चाहिए। यदि कहीं पर लड़की देखने जाना हो या लड़का देखने जाना हो तो विदाउट एनी डिले, बिना किसी देरी के आपको आगे बढ़ना चाहिए। सकारात्मक रिजल्ट इन सात दिनों में आपको मिल सकते हैं। साथियों, एक सावधानी, किसी भी व्यक्ति से अपने आप को न उलझाएं। किसी भी व्यक्ति से अनावश्यक वाद विवाद बिल्कुल ना करें, अन्यथा यह आपके लिए मानहानि का कारण बनेगा, यह आपके लिए मानसिक तनाव लेकर आएगा। साथियों, इन सात दिनों में यदि आप कोई हेवी लोन लेना चाहते हैं, यदि आप कोई बड़ा कर्ज लेना चाहते हैं तो आपको उसके लिए कोशिश करना चाहिए, आपको उसके लिए प्रयास करना चाहिए। साथियों, इन सात दिनों में यदि आपको कोई पार्टनरशिप का ऑफर आता है, यदि कोई व्यक्ति आपके साथ पार्टनरशिप करना चाहता है तो उस बात को आप गंभीरता से लें, उस बात को आप मॉनिटर करें और कहीं ना कहीं उसके रिगार्डिंग कुछ एक्शंस लें ताकि आगे जाकर आपको पार्टनर के द्वारा एक बड़ा लाभ हो सके। यदि पार्टनरशिप का ऑफर आता है तो आपको पार्टनरशिप एक्सेप्ट करना चाहिए। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, आने वाले सात दिनों में कम से कम एक बार पांच कन्याओं को भोजन आप अपने हाथों से जरूर कराएं। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। सिंह राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी छठे स्थान पर, सप्तम स्थान पर और आठवें स्थान पर। इन सात दिनों में जो आपके शत्रु हैं वे कहीं ना कहीं प्रबल होने वाले हैं। जो आपके कॉम्पिटिटर हैं वे आपको मानसिक रूप से तनाव देने की कोशिश करेंगे। इन लोगों से अपने आप को बचा कर रखें। साथियों, मामा नाना पक्ष से किसी प्रकार की बुरी खबर, किसी प्रकार की बैड न्यूज आपको सुनने को मिल सकती है। साथियों, इन सात दिनों में यदि आप कोई कर्ज लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा रुक जाएं। कामकाज आपके मन माफिक ना हो पाएगा और आपको कंप्रोमाइज़ करना पड़ेगा। सात दिन रुकने के बाद आप कोई बड़ा कर्ज लें। स्वास्थ्य को लेकर आने वाले सात दिन आपके लिए काफ़ी बेहतरीन हैं। एक बड़ा स्वास्थ्य लाभ आपको होते हुए दिखाई देगा। यदि आप कोई ऑपरेशन कराना चाहते हैं, यदि आप कोई मेडिकल ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं तो आपको उसके लिए कोशिश बढ़ानी चाहिए, आपको उसके लिए कोशिश करना चाहिए। सकारात्मक रिजल्ट आपको मिलते हुए दिखाई देंगे। क्या उपाय किए जाएं? गायत्री मंत्र का जाप कम से कम 108 बार आप रेगुलर करें। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। कन्या राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपके राशि से रहेगी पंचम स्थान पर, षष्ठ स्थान पर और सप्तम स्थान पर। व्यवसाय को लेकर किसी व्यक्ति से कोई झगड़ा हो सकता है। व्यवसाय में थोड़ी सी गिरावट आपको महसूस होगी। घबराए नहीं, अपने व्यवसाय पर ध्यान लगाएं और अन्य तरीके से पैसा कमाने की कोशिश करें। साथियों, इन सात दिनों में यदि आप नौकरी में हैं तो नौकरी में आपके प्रमोशन की बात आगे बढ़ सकती है। नौकरी में जो आपके कलीग हैं, जो आपके अधिकारी लोग हैं, वे आपको एक बड़ा सपोर्ट देते हुए नजर आएंगे।
वे आपको सपोर्ट करेंगे, वे आपकी आर्थिक तरक्की के कारण बनेंगे। इन लोगों को खुश रखने की कोशिश करें, इन लोगों से अपने संबंध बनाकर रखने की कोशिश करें। साथियों, इन सात दिनों में आपको अपने नौकर पर, अपने अधीनस्थ व्यक्ति पर ज़्यादा विश्वास नहीं करना चाहिए, अन्यथा वे लोग आपके लिए आर्थिक नुकसान का कारण बनेंगे, वे लोग आपके लिए मान सम्मान में कमी का कारण बनेंगे। साथियों, इन सात दिनों में यदि आप लव लाइफ में इंटरेस्टेड हैं तो आपको एक खुश खबर मिल सकती है। आपको आपके लव मेट का एक बड़ा सपोर्ट, भले ही वह मानसिक रूप से हो या आर्थिक रूप से हो, आपको मिल सकता है। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में कम से कम दो बच्चों को लोहे का दान आप जरूर करें। ऐसा करने से आपके सोचे समझे कार्य आपको पूर्ण होते हुए नजर आएंगे। तुला राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी चतुर्थ स्थान पर, पंचम स्थान पर और षष्ठे स्थान पर। यदि आप शिक्षा के क्षेत्र में हैं तो एक बड़ी खुशखबर आपको सुनने को मिलेगी। साथियों, स्वास्थ्य को लेकर यदि कोई समस्या है तो उसे दूर करने की कोशिश करें। यदि कोई मेडिकल ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं तो उसके लिए आप प्रयास करें, आपको एक बड़ी सफलता, आपको एक सकारात्मक रिजल्ट मिलते हुए नजर आएंगे। कोई लंबी यात्रा यदि आप करना चाहते हो तो यह सात दिन आपके लिए बेहद अनुकूल है। एक लंबी यात्रा आपको होती हुई नजर आएगी। आपके माता के स्वास्थ्य में यदि कोई समस्या है या आपकी माता से आपके विचार नहीं मिलते हैं तो यह सात दिन आपके लिए काफ़ी अनुकूल है। उनकी तरफ से एक बेहतर सपोर्ट आपको मिल सकता है। प्रॉपर्टी पर या वाहन पर एक छोटा मोटा खर्चा इन सात दिनों में होता हुआ दिखाई दे रहा है। यदि कोई प्रॉपर्टी या वाहन का मैटर उलझा हुआ है या आप इन चीज़ों को खरीदना चाहते हैं तो आपको कोशिश करना चाहिए, आपको वाहन की, आपको प्रॉपर्टी की प्राप्ति हो जाएगी। साथियों, इन सात दिनों में आप अपना प्रभाव लोगों पर डाल पाएंगे। आपकी बातों के अंदर काफ़ी प्रभाव रहेगा। आपका सामाजिक जीवन काफ़ी उन्नत रहेगा। उसको और बढ़ाने के लिए आप कोशिश करें, आपको एक बड़ी सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। साथियों, संतान को लेकर यदि कोई भी समस्या है तो उसे दूर करने की कोशिश करें। इन सात दिनों में संतान के द्वारा या संतान के भाग्य से आपके जीवन में एक बड़ा पैसा आएगा। संतान को खुश करने की कोशिश करें, कोई उसकी रिक्वायरमेंट हो तो उसे पूरा करने की कोशिश करें। क्या उपाय किए जाएं? कम से कम सौ ग्राम घी, एक किलो दूध और आधा किलो दही, इन चीज़ों का दान किसी भी धर्म स्थान पर, खासकर किसी देवी माता के मंदिर में आप ज़रूर करें। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। वृश्चिक राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी तीसरे स्थान पर, चौथे स्थान पर और पांचवें स्थान पर। साथियों, लव लाइफ को लेकर थोड़ा सा सजग हो जाइए।
लव लाइफ में किसी प्रकार का मान सम्मान में कमी या आपका लव मेट आपसे नाराज़ हो सकता है। लव लाइफ को लेकर केयरफुल रहें, अति उत्साह बिल्कुल ना दिखाएं। साथियों, आकस्मिक रूप से पैसा कमाने के चक्कर में आपको एक धन हानि हो सकती है, आपको किसी प्रकार का आर्थिक नुकसान हो सकता है। अपने आप को जुए सट्टे से और आकस्मिक रूप से पैसा कमाने के चक्कर से बिल्कुल बचा कर रखें। साथियों, प्रॉपर्टी पर यदि कोई निवेश करना चाहते हैं तो यह सात दिन आपके लिए बेहद अनुकूल है। आपका एक छोटा मोटा खर्चा आपको लग्जरी आइटम पर होता हुआ दिखाई देगा, जो आपके लिए प्रसन्नता का विषय रहेगा। साथियों, इन सात दिनों में वे लोग जो आपसे उम्र में छोटे हैं, वे कहीं ना कहीं आपको एक बड़ी आर्थिक सहायता देते हुए नजर आएंगे। उन लोगों से अपने संबंध बनाकर रखें, उन लोगों को खुश रखने की कोशिश करें। इन सात दिनों में आप अपने आप को काफ़ी ऊर्जावान महसूस करेंगे, काफ़ी साहसिक महसूस करेंगे और कुछ रिस्की डिसीजन भी लेंगे जो आपके व्यवसाय के लिए, जो आपके करियर के लिए काफ़ी सफल महसूस होंगे, काफ़ी सफल साबित होंगे। रिस्क लें और व्यवसाय बढ़ाएं। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में कम से कम एक बार लाल रंग की वस्तुओं का दान किसी भी गरीब व्यक्ति को या किसी भी धर्म स्थान पर आप जरूर करें। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। धनु राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपके राशि से रहेगी दूसरे स्थान पर, तीसरे स्थान पर और चौथे स्थान पर। चूंकि चंद्रमा दूसरे स्थान पर रहेंगे, इस कारण आपको आपके परिवार का एक बेहतरीन सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। परिवार के लोग आपके अनुकूल रहेंगे और आपको एक आर्थिक सहायता या एक मानसिक सहायता आपको मिल सकती है। साथियों, इन सात दिनों में आपका एक छोटा मोटा खर्चा लग्जरी आइटम पर या घरेलू सामान पर हो सकता है, जो कहीं ना कहीं परिवार के लिए रहेगा और यह आपके लिए प्रसन्नता लेकर आएगा। साथियों, वे लोग जो आपसे उम्र में छोटे हैं या जो आपके कलीग हैं या जो आपके नौकर हैं, उनको खुश रखने की कोशिश करें, उनको कोई गिफ्ट आइटम दें, उनको किसी प्रकार से खुश रखें। यह आपके लिए भाग्य उन्नति लेकर आएगा। साथियों, इन सात दिनों में आपकी एक छोटी मोटी यात्रा व्यवसायिक कारणों से हो सकती है, अपने पर्सनल कारणों से हो सकती है और यह आपके लिए फाइनेंशियली एज वेल एज आपके मेंटल स्ट्रेस के लिए काफ़ी सुकून भरी रहेगी। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में कम से कम इक्यावन पीले कलर के लड्डू किसी भी धर्म स्थान पर आप जरूर दान करें। ऐसा करने से आपके सोचे समझे कार्य आपको पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। मकर राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपके राशि से रहेगी पहले स्थान पर, दूसरे स्थान पर और तीसरे स्थान पर। मान सम्मान को लेकर यह समय आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव साबित होगा। जो मान सम्मान आप उम्मीद करते हो वह आपको मिलता हुआ दिखाई देगा। आपको आपके मित्रों का, आपको आपके परिवार का एक बड़ा आर्थिक सपोर्ट यहाँ पर मिलते हुए दिखाई देगा। उन लोगों से अपने संबंध बनाकर रखें, जो आपकी समस्याएं हैं वे उन लोगों के साथ में डिस्कस करें।
साथियों, इन सात दिनों में आपकी बात के अंदर काफ़ी वजन रहेगा, जो आप बोलोगे उसका महत्व रहेगा और यह आपके लिए मान सम्मान में वृद्धि का कारण बनेगा। साथियों, इन सात दिनों में आप यदि सोशल लाइफ में हैं, आप यदि सामाजिक जीवन में हैं तो अपना दायरा बढ़ाने की कोशिश करें। यदि कोई चुनाव वगैरह होते हैं तो उसमें पार्टिसिपेट करने की कोशिश करें, आपको एक बड़ी सफलता मिलती हुई दिखाई देगी। साथियों, इन सात दिनों में किसी प्रकार की कोई लंबी यात्रा बिल्कुल ना करें, कहीं पर भी वाहन खुद चलाकर ना ले जाएं, अन्यथा यह आपके लिए वाहन में छोटा मोटा खर्चा लेकर आएगी। वाहन का आपको नुकसान हो सकता है। अपने आप को सचेत रखें। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में कम से कम एक बार काले रंग की वस्तुओं का दान आप किसी भी गरीब व्यक्ति को जरूर करें। कुंभ राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपके राशि से रहेगी बारहवें स्थान पर, पहले स्थान पर और दूसरे स्थान पर। व्यवसाय में यदि आप कोई निवेश करना चाहते हैं, यदि कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो यह सात दिन आपके लिए बेहद अनुकूल है। यहाँ पर किया गया निवेश आपको एक बड़ा फायदा लेकर आएगा। आकस्मिक रूप से यदि आप कोई पैसा कमाना चाहते हैं तो इन सात दिनों में आपको उसके लिए कोशिश करना चाहिए। कुछ हद तक सफलता आपको मिल सकती है। साथियों, शत्रु पक्ष से यदि कोई समस्या है तो उनसे आप कॉम्प्रोमाइज़ करने की कोशिश करें। यदि किसी व्यक्ति से आपसे मनमुटाव है तो उसे दूर करने की कोशिश करें, आपको एक बेहतर सपोर्ट सामने वाले व्यक्ति का मिल पाएगा। कोर्ट कचहरी के यदि कोई मामले उलझे हुए हैं तो उसे सुलझाने की कोशिश करें। साथियों, इन सात दिनों में स्वास्थ्य को लेकर कोई बड़ी रिकवरी हो सकती है, स्वास्थ्य को लेकर कोई बड़ा फायदा हो सकता है। तो यदि आप किसी प्रकार का मेडिकल ट्रीटमेंट कराना चाहते हैं, यदि आप किसी प्रकार का स्वास्थ्य लाभ लेना चाहते हैं तो आपको उसके लिए कोशिश करना चाहिए। सकारात्मक रिजल्ट आपको मिलते हुए दिखाई देंगे। साथियों, इन सात दिनों में आपका एक छोटा मोटा खर्चा लग्जरी आइटम पर हो सकता है और यह आपके लिए मानसिक रूप से प्रसन्नता लेकर आएगा। वैवाहिक जीवन को लेकर आने वाले सात दिन आपके लिए बेहद अनुकूल है। जो भी समस्याएं हैं वे आपको दूर होते हुए दिखाई देगी। आपके लिए अच्छे संबंध आएंगे जो कहीं ना कहीं आपको फाइनलाइज होते हुए दिखेंगे। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, इन सात दिनों में रेगुलर अपने घर के मुख्य द्वार पर थोड़ा सा दूध सुबह उठते से ही जरूर चढ़ाएं। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। मीन राशि। साथियों, आने वाले सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति आपकी राशि से रहेगी ग्यारहवें स्थान पर, बारहवें स्थान पर और पहले स्थान पर। साथियों, निवेश करने के लिए, कोई बड़ा खर्चा करने के लिए आप तैयार हो जाइए। एक आकस्मिक रूप से बड़ा निवेश आपके बिजनेस में आपको होते हुए दिखाई देगा।
एक नौकरी के रहते हुए, एक व्यवसाय के रहते हुए आपको यदि आपकी नौकरी चेंज करना है, आपको यदि अपने व्यवसाय का एक्सपांशन करना है, तो उसके लिए कोशिशें आपको तेज करनी चाहिए। एक बड़ी सफलता आपको मिलती हुई दिखाई देगी। साथियों, इन सात दिनों में आप जो भी प्रयास करेंगे, आप जो भी कोशिश करेंगे, उसके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको मिलते हुए दिखाई देंगे और यह आपके लिए काफ़ी मानसिक रूप से बड़ा सुकून लेकर आएगा। वे लोग जो आपसे उम्र में बड़े हैं, वे लोग जो आपके बड़े भाई हैं, बड़े मित्र हैं, उनसे अपनी समस्याएं डिस्कस करें, उनसे अपनी आर्थिक और मानसिक परेशानियां डिस्कस करें। वे आपको एक बेहतर सॉल्यूशन देंगे। जो आपकी परेशानियां हैं वे आपको दूर करने में आपकी मदद करेंगे। साथियों, इन सात दिनों में संतान को लेकर यदि कोई भी समस्या है तो उसे दूर करने की कोशिश करें। आपको आपकी संतान का एक बेहतरीन सपोर्ट मिलते हुए दिखाई देगा। क्या उपाय किए जाएं? साथियों, आने वाले सात दिनों में कम से कम एक बार हरे रंग का चारा आप गाय को जरूर खिलाएं। ऐसा करने से आपको आपके सोचे समझे कार्य पूर्ण होते हुए दिखाई देंगे। उम्मीद है साथियों, यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।